हेलो जय नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए एक चीज़ मुझे याद आ रही है, मतलब जैसे क्रिकेट होता है, एक बल्लेबाज से रन नहीं बनते हैं ना, तो वो एक मैच में जाता है बड़े ही जोश में कि या तो आज आर होगा या तो पार होगा। मुझे ध्यान है युवराज सिंह जब कैंसर के बाद लौटे थे तो फॉर्म नहीं पा पा रहे थे वो, फिर उन्हें टेस्ट क्रिकेट में जगह मिली और टेस्ट क्रिकेट में उन्होंने कहा कि, और उनके ऊपर सपोर्ट भी था कि देखो तो आप अभी बीमारी से लौट के आ रहे हो, लंबे अंतराल के बाद आप आ रहे हो और आपको जो है वो पूरा सपोर्ट है, आप फॉर्म पाइए, अच्छी तरह से खेलिए। तो पहला मैच वो खेले थे इंग्लैंड के खिलाफ और ताबड़तोड़ तरीके से, मतलब टेस्ट क्रिकेट में टी ट्वेंटी की बैटिंग की थी उन्होंने और साठ सत्तर रन की वो पारी खेली थी, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर ये मैच मेरा बुरा चला गया तो आगे के दो तीन मैच मुझे और मिलेंगे, और वो भी अगर ख़राब चले गए तो आगे और तीन चार मैच मुझे मिलेंगे, क्योंकि मेरे पीछे सपोर्ट है। तो एक बल्लेबाज ये करता है, या तो आर की लड़ाई लड़ता है या तो या तो पार की लड़ाई लड़ता है जब वो खेलने जाता है। अब कुछ लोग उसमें ना ऊपर चले जाते हैं, मतलब युवराज सिंह जैसे होते हैं जिनके रन बन जाते हैं और नाम हो जाता है, वो फॉर्म वापस ले लेते हैं और वो जगह पक्की कर लेते हैं। कुछ होते हैं जो जीरो पे आउट होकर चले जाते हैं, उनका कुछ ही नहीं हो सकता। तो बॉलीवुड फाइनली अभी वही कर रहा है। कोविड के बाद से जो कोविड का ब्रेक आया था और उसके बाद जो रीजनल सिनेमा ने बाट लगाई है, उसके बाद अब बहुत ज़्यादा जोश में है, या तो आर होगा या तो पार होगा। लेकिन अभी तक तो जो है वो बॉलीवुड जीरो पे ही आउट होता चला आ रहा है। मतलब एक एक फिल्म अच्छी जा रही है तो तीन चार फिल्में जो हैं वो डिजास्टर जा रही हैं। और उसी में एक नई कड़ी, मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि बॉलीवुड अब किस नज़रिए से सोच रहा है। एक ट्रेलर आया समझ में आता है, दो ट्रेलर आया समझ में आता है, पृथ्वीराज के तीन तीन ट्रेलर निकाल दिए इन लोगों ने। और पहले तो देखो एक फुल फ्लेज ट्रेलर आया था पृथ्वीराज का, ओनली पृथ्वीराज का, फिर नाम चेंज हुआ सम्राट पृथ्वीराज, उसके दो ट्रेलर निकाले इन्होंने और दो दिन बाद मूवी रिलीज होनी है। वो चलो ठीक है, एक नई स्ट्रेटजी समझ में आ गई कि आपकी फिल्म को इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, एडवांस बुकिंग भी बहुत स्लो चल रही है, तो आपने ये पैंतरा चल दिया लोगों में हाइप क्रिएट करने के लिए, वो चीज़ें समझ में आती हैं। उसके बाद कल जो एक चीज़ मुझे पता चली, लाल सिंह चड्ढा का भी ट्रेलर आया, मतलब दो महीने पहले ऑलमोस्ट जो उन्होंने ट्रेलर लॉन्च किया, और वो भी एक चीज़ समझ में नहीं आई कि मतलब बॉलीवुड करना क्या चाहता है, किस दिशा में बॉलीवुड जा रहा है। अब एक और चीज़ कल मुझे पता चली कि तीन महीने पहले BRAHMĀSTRA का ट्रेलर भी पंद्रह जून को रिलीज़ कर दिया जाएगा। ये कहाँ की बकचोदी है यार, ये क्या मचा रखा है, मुझे यही समझ में नहीं आ रहा। आप इतनी बड़ी मूवी बना रहे हो, उसमें नाम जुड़ा है एस एस राजामौली साहब का। तो देखिए मुझे काफ़ी लोगों को ये चीज़ शायद वो एक्सेप्ट ना कर पाएँ, लेकिन मेरा काम है सच बोलना और मैं सच बोलूँगा। दुनिया में कोई भी बंदा बना रहा है, जो मेरा अनुभव है अभी तक, अपना सक्सेस मंत्रा किसी को नहीं बताता। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, किसी को नहीं बताता। अयान मुखर्जी ने ये मूवी बनाई है BRAHMĀSTRA, और इसमें नाम जितना अयान मुखर्जी का आपको सुनने को मिल रहा है उतना ही एस एस राजामौली का सुनने को मिल रहा है, क्योंकि एस एस राजामौली आज के टाइम में ब्रांड बन चुके हैं। अब आप दिमाग लगाइए कि एस एस राजामौली साहब का जो विजन है, उन्होंने अपनी थिंकिंग, अपने विजन अयान मुखर्जी को फ्रेम टू फ्रेम बताए होंगे।
मेरे ख्याल से नहीं बताए होंगे, क्योंकि जो चीज़ें वो कर रहे हैं ये एस एस राजामौली साहब कभी नहीं करते हैं। आपने देख ही लिया होगा आर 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 बाहुबली के टाइम पे तीन महीने पहले, आप ऑलमोस्ट तीन महीने पहले मूवी का ट्रेलर ला रहे हैं, कैसे हाइप बनेगी। तीन महीने बाद जब मूवी आपकी रिलीज होगी लोग भूल चुके होंगे इसका ट्रेलर कब आया था। अब आप भी अगर दो तीन ट्रेलर निकालने के मूड में हैं, हर महीने एक ट्रेलर निकालेंगे तो आप जो है वो सात आठ मिनट की मूवी ऑलरेडी दिखा चुके हैं, और टीजर और मोशन मोशन पोस्टर भी एक एक मिनट का था, तो सात आठ मिनट की मूवी आपने ऑलरेडी दिखा दी। ऐसे राजामौली साहब क्या करते हैं, पहले पोस्टर निकालते हैं, ग्लिम्स निकालते हैं। ये अगर ये चीज़ करते तो मेरे ख्याल से मेरी सुई जो एक तरफ जा रही है कैसे राजामौली साहब का सिर्फ नाम जुड़ा हुआ है क्योंकि उनके नाम से मूवी चल जाए। आयन मुखर्जी को कोई जानता नहीं है, नौ साल बाद उनकी मूवी आ रही है। इससे पहले इसकी पहले उनकी जो लास्ट मूवी थी वो नौ साल पहले आई थी, ये जवानी है दीवानी शायद। उसके बाद एक अलग ही जोनर की वो मूवी ला रहे हैं, तो उन्हें कोई बहुत से लोग भुला चुके होंगे, तो इसीलिए एस एस राजामौली साहब का नाम जुड़ा है कि एस एस राजामौली साहब के नाम से थोड़ा बहुत फ़र्क पड़े। अब बात करते हैं जो कल एक टीजर डाला उसमें, मतलब मैं देखिए मुझे मोशन पोस्टर अच्छा लगा था, हमने उस पर वीडियो बनाई थी, आप जाके देख सकते हैं हमारे चैनल पर। कल का जो टीजर आया मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, मुझे इतना बचकाना लगा वो, उसके वी एफ एक्स आप ले लीजिए, इतने बचकाने लग रहे थे। मैं सोच रहा था मैं कोई जो है वो पोगो टीवी पे कोई कार्टून का ऐड देख रहा हूँ, मुझे इतना इतना बचकाना वो चीज़ लगी है। वो मुझे लगा ही नहीं कि ऐसा राजामौली साहब का इसमें नाम जुड़ा है तो उन्होंने कुछ सहयोग भी किया होगा इसमें कि ये कैसे वी एफ एक्स हैं। Mouni Roy का आप लुक देखिए, आपने जल्दी जल्दी में तो सबके लुक दिखा दिए, Amitabh Bachchan हो गए, नागार्जुना हो गए, ये एक ऐसे कलाकार हैं, इनका अलग एक सेपरेट फैन बेस है। अगर ये एक जैसे आपने मोशन पोस्टर शिवा का लॉन्च किया था Ranbir Kapoor का, एक एक करके आप Amitabh Bachchan, नागार्जुना, Mouni Roy, इन सब के मोशन पोस्टर करते तो हाइप और क्रिएट होती। आपने एक टीजर डाला और बताया कि पंद्रह जून को हम ट्रेलर ला रहे हैं, और टीजर में भी आपने मतलब इतने बचकाना वो वी एफ एक्स लगे हैं। Mouni Roy के लुक देख के मुझे हंसी आ गई। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, Mouni Roy का जो Mouni Roy का जो लुक था, जो उनकी फ़ोटोज़ वगैरह इंस्टाग्राम पे हम देखते रहते हैं, उसके बाद डायरेक्टली वो मैंने उनका लुक देखा तो मुझे इतनी हंसी आई, इतनी हंसी आई। और नागार्जुना और जो Amitabh Bachchan का लुक है वो तो आपने पोस्टर वगैरह में देख ही लिया होगा, और Ranbir Kapoor Alia Bhatt का तो पहले ही आ चुका है। तो ऑनेस्टली मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया टीजर, और ये स्ट्रेटेजी तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। आप लोगों की क्या राय है हमें ज़रूर से बताएं इन सब के बारे में। फिलहाल वेट करते हैं पंद्रह तारीख का, इसीलिए मैंने शुरू में बोला कि बॉलीवुड किस ओर जा रहा है, क्या करना चाहता है, क्या नहीं करना चाहिए। एक बार फिर से जीरो पे आउट ना हो जाए। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द। जय हिंद, वंदे मातरम।